नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubha.org naisubeh.org Assalamualaikum नई सुभा इंडिपेंडन लिविंग प्रोग्राम के ब्यूटि टिप्स के साथ मैं हूँ नादिया सबा अगर आपके स्किन ऑईली है तो आपको एक्सेसिव ऑईल का प्रॉब्लम बहुत जादा फेस करना पड़ता होगा और समर्स में ये प्रॉब्लम डबल हो जाता है स्पेशली अगर कोई आउटडोर एक्टिविटी हो या फिर किसी भी किसम का मेकप का इस्तमाल किया जाए तो इस ऑईल की वज़ा से कुछी देर के बाद स्किन ग्रेट टोन देना शुरू कर देती है लेकिन आज की रेमेडी के जिरिये आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं इस सिंपल सी रेमेडी के लिए हमें चाहिए एपल स्लाइसेज दो अदक छिलका उतार कर बारी काट लें वाइट विनिगर जरूरत के मताबू इस रेमेडी को बनाने का तरीका भी बहुत ही सिंपल है आपने सबसे पहले एक बोल में दोनों स्लाइसेज को रखना है और इसमें इतना सिर्का डालना है कि स्लाइसेज इसमें डिप हो जाएं और फिर इसको कवर करके कुछ देर के लिए छोड़ दें ठाके सेब के स्लाइसेज विनिगर में सॉफ्ट हो जाएं 10-15 मिनट के बाद चेक करें तो सेब के स्लाइसेज बिलकुल बिलकुल सॉफ्ट हो चुकी होंगे अब आप इसको इस्तमाल कर सकते हैं सबसे पहले अपने फेस को वाश कर लें इसकी बाद एपल के स्लाइसिस को अपने हाथ पर रखें और हाथ की मदद से हलका सा प्रेस करके मैश कर लें फिर इसकी बाद अपने हाथों पे हलका सा रप करके फेस और नेक एरिये पर अच्छी तरह अपलाए करें और 10 मिनट के लिए छोड़ दें 10 मिनट के बाद अपने चेहरे और नेक की स्किन एरिया को अच्छी तरह मसाज करें इसके लिए आप अपने पास किसी कप में थोड़ा सा पानी रखें और हाथों को गीला करते रहें और सर्कुलर मूवमेंट में हलकी हाथों से मसाज करें Specially around nose and lips area 5 मिनट के मसाज ये बाद अपने फेस और नेक की स्किन को साधे पानी से अच्छी तरह वाच कर लें इस रेमेडी को इस्तमाल करके ना सिफ आप अपनी स्किन पर आने वाले एक्सेसिव ओयल को कंट्रोल कर सकते हैं इसके साथ साथ स्किन पर होने वाले मुक्तलिफ इशूस जिनमें ब्लैक हैड्स और डार्क टोन्स वगरा शामिल है इसको भी विक्स कर सकते हैं ये तो थी आज की टिप तिल नेक्स टाइम अल्ला निगे बान ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराय इस्तमाल कीजिए